36 गड़ में पिये मोधी की जाती और राहूल गांधी के सरनेम को लेकर कॉंगरिस और बीजेपी आमने सामने है निया यात्रा के रायगर पहुचने के दोरान राहूल गांधी ने मोधी के उबिसी होने पर सवाल उठाय था राहुल गांधी के इस बयान पर पलटवार करते हुए भाजपा ने राहुल गांधी के सरनेम पर सवाल खड़ा कर दिया है मंत्री ओपी चौजरी ने राहुल से पुछा है कि नहरु से वह गांधी कैसे बन गए प्रियंका वाडरा से गांधी कैसे बन गई? इसका जवाब राहुल गांधी को देना चाहिए आपके ब्रधान मंत्री नहीं पैदा हुए आपके ब्रधान मंत्री जनलर कास्ट पैदा हुए और यह पूरी दुनिया जूश्च बोल रहा है कि मैं OBC पैदा हुआ पतार में कैसे जानता हूँ? मोधी जी ने कि जो उनकी जो विजन है उनका जो नजर है वो देश को बांटने वाली ताकतों से उपर उठा कर देश को आगे बढ़ाने के लिए है मोधी जी ने मोधी जी की विजनरी नजर चार भागों में चार स्वरूपों में समाज को देखती है जिसे हम ग्यान के रूप में परिभासित करते हैं जी वाई ए एन जी गरीब वाई युवा ए अन्नदाता और एन नारी इन चार स्वरूपों में मोधी जी की विजनरी नजर हमारे समाज को देखती है और चाहे मोधी जी के प्रधान मंतरी बनने के बाद हम उनके पहले राश्पती के रूप उन्होंने एस्टी समाज से चुना दूसरी बार राश्ट्रपती के रूप उन्होंने एस्टी समाज से चुना जो आजादी के 50 सालों के 70 सालों में पहले सभी संभव नहीं हुआ था ओबीशी वर्ग को उन्होंने मंत्री मंडल में सरवाधिक एतिहासिक रोल दिया ये सभी वर्गों को प्रतिधित देने का जो काम है वो पूरी इमानदारी के साथ भारती जन्ता पार्टी करती है मोदी जी के जाती पर राहुल जी सवाल उठा रहे हैं 36 गड़ में जो सहू होते हैं वो गुजरात में इसी समुदाय को विलॉंग करते हैं ये एक पक्ष है जाती का पक्ष लेकिन मैं राहुल गांधी जी से पूछना चाहा रहा हूँ कि मोदी जी पर सवाल उठाने से पहले वो नकली गांधी को जवाब देना चाहिए और इतिहाज बताना चाहिए कि वो राहुल नहरू से कैसे राहुल गांधी बने और प्रियंका वाडरा को जवाब देना चाहिए कि वो वाडरा है नहरू है या नकली गांधी है